डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है हम यहाँ CURRENT AFFAIRS की सीरीज़ को डिस्कस कर रहे हैं। तो आज हमारा CURRENT AFFAIRS का पार्ट 14 है। तो चलिए एक एक क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, यूक्रेन में युद्ध के दौरान यूक्रेन यूक्रेन में युद्ध के दौरान गोली लगने से भारतीय स्टूडेंट नवीन शेखरप्पा की मौत हो गई। वह किस राज्य के रहने वाले थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कर्नाटक। जो नवीन शेखरप्पा थे वो कर्नाटक के निवासी थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रूस रूस यूक्रेन युद्ध के बीच यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की ने किस संघ में शामिल होने के लिए आवेदन पर हस्ताक्षर किए? तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा नाटो, ऑप्शन नंबर ए। जो जेलेंस्की हैं यूक्रेन के राष्ट्रपति, उन्होंने नाटो की सदस्यता के लिए आवेदन पर हस्ताक्षर किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यूक्रेन पर आक्रमण के चलते रूस के व्लादिमीर पुतिन को खेल से जुड़े किस अंतर्राष्ट्रीय महासंघ से निलंबित कर दिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अंतर्राष्ट्रीय जूडो महासंघ। जो व्लादिमीर पुतिन हैं इनको अंतर्राष्ट्रीय महासंघ ने अंतर्राष्ट्रीय जूडो महासंघ से निलंबित कर दिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यूक्रेन रूस विवाद के चलते किन तीन देशों ने फीफा वर्ल्ड कप क्वालिफायर 2022 में रूस के साथ खेलने से मना कर दिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चेक, स्वीडन तथा पोलैंड। चेक, स्वीडन और पोलैंड ने फीफा वर्ल्ड कप क्वालिफायर 2022 में रूस के साथ खेलने से मना कर दिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रूसी प्रेसिडेंट पुतिन ने यूक्रेन के किन दो राज्यों को स्वतंत्र देश घोषित किया और सेना भेजने का आदेश दिया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लुहांस्क और डोनेटस्क। लुहांस्क और डोनेटस्क दो ऐसे देश हैं जिसको अभी रूसी प्रेसिडेंट पुतिन ने स्वतंत्र घोषित किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जापान में मार्च 2022 को कितनी तीव्रता का भूकंप आया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 7.3, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चीन ने अपने डिफेंस बजट को कितना प्रतिशत बढ़ाकर 1.4 ट्रिलियन युआन या लगभग यह है 230 बिलियन डॉलर तय किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Option number C 7.1%। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कैटलिन नोवाक। हंगरी की जो पहली महिला राष्ट्रपति हैं वो कैटलिन नोवाक हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। चीन के विरोध के बावजूद नेपाल की संसद ने चार साल बाद किस अमेरिकी कंपनी के साथ एग्रीमेंट को मंजूरी दी जिससे 500 मिलियन डॉलर का अनुदान मिलेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एमसीसी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस अफ्रीकी देश में जंगली पोलियो का मामला सामने आया जबकि इस महाद्वीप को वर्ष 2020 में पोलियो मुक्त घोषित कर दिया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Malawi, option number A. Malawi में अभी जल्दी हाल ही में जंगली पोलियो का मामला सामने सामने आया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तुर्की के राष्ट्रपति ने अपने देश का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तुर्कीये। तुर्की के राष्ट्रपति ने अपने देश का नाम यानी बदलकर क्या कर दिया है? तुर्कीये कर दिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। कनाडा ने किस वजह से बावन साल में पहली बार 14 फरवरी 2022 को आपातकाल लागू किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा truckers protest, option number B सही हो जाएगा। ट्रकर्स प्रोटेस्ट के कारण कनाडा ने बावन साल में पहली बार आपातकाल लागू किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। लासा बुखार से अफ्रीकी देश के बाद अब किस यूरोपीय देश में मौत का मामला सामने आया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ब्रिटेन। लासा बुखार से ब्रिटेन में मौत का मामला सामने आया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इजराइल और किस देश ने राजनयिक संबंधों के 30 साल पूरे होने पर 29 जनवरी 2022 को जश्न मनाया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। इजराइल ने भारत के साथ 30 साल के राजनयिक संबंधों के पूरा होने पर 29 जनवरी को जश्न मनाया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अमेरिका में किस यूनिवर्सिटी ने भेदभाव रहित नीति यानी नॉन डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसी में जाति को जोड़ा जो काफी चर्चित रहा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी। कौन सी यूनिवर्सिटी? California university. अगला क्वेश्चन देखते हैं।
काबुल में ब्लास्ट करके 2021 में यूएस कमांडो को मारने वाला आतंकी को दिल्ली में सुसाइड मिशन पर कब लाया गया, जिसका खुलासा फरवरी 2022 में हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 2017 में। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, किस अफ्रीकी देश में सेना ने जनवरी 2022 में तख्ता पलटकर राष्ट्रपति रोच मार्क क्रिश्चियन कोबोरे को गिरफ्तार कर लिया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Burkina Faso. Next question देखते हैं, पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन बनी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Ayesha Malik, option number C. Pakistan के सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज बनने वाली हैं आयशा मलिक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, समुद्र में डूब रहे राजधानी जकार्ता की जगह इंडोनेशिया की संसद ने नई राजधानी बनाने का बिल पास किया, तो इसका नाम क्या है? इसका नाम है Nusantara. Option number B right हो जाएगा। नुसंतारा को इंडोनेशिया की संसद ने जकार्ता की जगह नई राजधानी बनाने का बिल पेश किया है। हमारा अगला क्वेश्चन है, अमेरिकी सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली अश्वेत महिला कौन बनी? तो इसमें राइट आंसर है माया एंजेले। माया एंजेलो को अमेरिका के सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली अश्वेत महिला हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यूएई में जनवरी 2022 में आयल टैंकर में ड्रोन हमला किसने किया, जिसमें दो भारतीयों की मौत हो गई? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यमन के हती विद्रोही। अब अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, भारतीय सेना के पूर्व प्रमुख जनरल सुनीत फ्रांसिस रोड्रिग्स का निधन 4 मार्च 2022 को हो गया। वह किस राज्य के राज्यपाल रह चुके हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंजाब, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, दिग्गज क्रिकेटर शेन वार्न का निधन 4 मार्च 2022 को किस वजह से हो गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, हार्ट अटैक। दिग्गज क्रिकेटर शेन वार्न का निधन हार्ट अटैक से हो गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्रिकेटर शेन वार्न का निधन 4 मार्च 2022 को हो गया। उन्होंने इंटरनेशनल मैच में किस टीम के खिलाफ वर्ष उन्नीस सौ बानवे में डेब्यू किया था? तो इसका राइट आंसर है option B Bharat. Shane Warne ने भारतीय क्रिकेट टीम के खिलाफ क्रिकेट में डेब्यू किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। खिलाड़ी सुरजीत सेन गुप्ता का निधन 17 फरवरी 2022 को हो गया। वह किस खेल से जुड़े हुए थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा football, option number C. Surjit Sen Gupta जो है वो फुटबॉल से संबंधित थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। म्यूजिक डायरेक्टर और सिंगर बप्पी लहरी का निधन किस बीमारी की वजह से 16 फरवरी 2022 को हो गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एनीमिया एपनिया। ठीक है, तो जो सिंगर बप्पी लहरी हैं इनका निधन ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के वजह से हो गया था। हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सिंगर संध्या मुखोपाध्याय ने वर्ष 2022 में किस अवार्ड को लेने से इनकार कर दिया था, जिनका निधन 15 फरवरी 2022 को हो गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा Padmashri, option number C. Singer Sandhya Mukhopadhyay ने पद्मश्री अवार्ड को लेने से इनकार कर दिया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वैज्ञानिक ल्यूक मॉन्टेग्नियर का निधन 8 फरवरी 2022 को हो गया। उन्हें किस वायरस की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार मिल चुका है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एचआईवी, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। वैज्ञानिक ल्यूक मॉन्टेग्नियर को एचआईवी के वायरस की खोज करने के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। महाभारत के किरदार प्रवीण का निधन 8 फरवरी 2022 को हो गया था। वह किस रोल के लिए मशहूर थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी भीम। जो महाभारत के किरदार प्रवीण हैं वो भीम का किरदार निभाते थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। लता मंगेशकर का निधन कोविड नाइन्टीन की वजह से 6 फरवरी 2022 को हो गया। उन्हें किस वर्ष भारत रत्न अवार्ड मिला था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 2001, option number B. Lata Mangeshkar ji को 2001 में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। खिलाड़ी चरणजीत सिंह का निधन 27 जनवरी 2022 को हो गया। उनकी कप्तानी में किस वर्ष के ओलंपिक गेम में भारतीय हॉकी टीम ने गोल्ड मेडल जीता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1964, ऑप्शन नंबर बी।
1964 में ओलंपिक टीम ने, भारतीय ओलंपिक टीम ने हॉकी में गोल्ड मेडल जीते थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पंडित बिरजू महाराज का निधन 17 जनवरी 2022 को हो गया। वह किस नृत्य शैली के लिए मशहूर थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कथक। पंडित बिरजू महाराज ये कथक शास्त्रीय नृत्य से संबंधित थे और पंडित बिरजू महाराज यह लखनऊ घराने से संबंधित थे। कभी-कभी घराना भी पूछ लेता है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। पत्रकार कमाल खान का निधन 14 जनवरी 2022 को हो गया। वह किस न्यूज चैनल से जुड़े थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एनडीटीवी, ऑप्शन नंबर ए। जो पत्रकार कमाल खान हैं यह एनडीटीवी से जुड़े हुए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विश्व क्षय रोग दिवस वर्ल्ड टीबी डे का कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 24 मार्च, ऑप्शन नंबर बी। 24 मार्च को विश्व टीबी दिवस मनाया जाता है। आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, अर्थ आवर 2022 कब मनाया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मार्च महीने के आखिरी शनिवार को, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो मार्च के महीने के आखिरी शनिवार को अर्थ आवर डे मनाया गया। अब हम आज का हमारा सेशन यहीं तक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आएंगे। धन्यवाद।